अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif, welcome to Raheman Pathan YouTube channel. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग मैथमेटिकल रीजनिंग से रिलेटेड जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया है मैथमेटिकल ऑपरेशन, उसके क्वेश्चंस हम लोग आज यहाँ पर सॉल्व करेंगे। आ, उसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कॉम कुछ जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है उसके क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे ताकि हमें लेवल समझ में आए कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस लेवल के किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उनके सॉल्यूशन किस तरह से हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो पहला सवाल है वो कुछ इस तरह से है कि अगर जमा का मतलब तफरीक, तकसीम का मतलब जमा, तफरीक का मतलब ज़र्ब और ज़र्ब का मतलब तकसीम है तो दर्ज ज़ैल मसावात का हल क्या होगा। अब यहाँ पर कौन सी मसावात, देखिए मसावात कुछ इस तरह से है। यहाँ पर 49 ज़र्ब सात माइनस तीन तकसीम नौ जमा चार कुछ इस तरह से है। अब हमको क्या करना है, देखिए जमा का मतलब तफरीक है, यानी जहाँ पर जमा है वहाँ पर हमको क्या लेना है, तफरीक लेना है। ओके, और जमा का मतलब हम सबसे पहले ज़र्ब देखेंगे। यहाँ पे ज़र्ब का मतलब तकसीम है। ओके, देखिए यहाँ पे ज़र्ब का मतलब तकसीम है, तो यहाँ पे हम लेंगे 49 डिवाइडेड बाय सेवन। अब माइनस का मतलब क्या है, देखिए माइनस का मतलब ज़र्ब है, तो यहाँ पे आ जाएगा ज़र्ब तीन। और तकसीम का मतलब क्या है, देखिए तकसीम का मतलब जमा है, देखिए यहाँ पे तो ये तकसीम का मतलब जमा नौ आ जाएगा। और जमा का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे तफरीक है, तो ये आ जाएगा तफरीक चार। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो 49 को जब सात से डिवाइड कर देते तो ये सात आ जाता है, ज़र्ब तीन जमा नाइन माइनस चार। अब ये हो जाते हैं सात या इक्कीस, बराबर। तो ये आ जाएगा इक्कीस जमा नौ तफरीक चार। इक्कीस में नौ मिलाए तो कितने होते हैं, देखिए इक्कीस में नौ मिलाए तो होते हैं तीस, तीस तफरीक चार, तीस में से चार निकालेंगे तो कितने होते हैं, छब्बीस होते हैं। तो इस तरह से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी जो है ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर इसका सही जवाब आता है। ओके, तो देखिए ट्वेंटी सिक्स जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब रहेगा इस तरह से। तो यहाँ पर आपको जो सॉल्व करना है वो कैसे सॉल्व करना है, बॉडमास के तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है। यानी सबसे पहले आपको ब्रैकेट ओपन करना है, ब्रैकेट का जो भी है मल्टीप्लाई डिवीजन एडिशन सबसे पहले वो करना है, फिर बाकी के क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर ज़र्ब को तफरीक और तकसीम को जमा माना जाता है तो बॉक्स जो ब्रैकेट दिया गया है उसके सवाल को आपको सॉल्व करना है। सबसे पहले देखिए एक बड़ा ब्रैकेट है, फिर उसके अंदर छोटा ब्रैकेट है, उसमें है 55 मल्टीप्लाई बाय 50, फिर ब्रैकेट कंप्लीट डिवाइडेड बाय 25, फिर बॉक्स ब्रैकेट कंप्लीट, फिर डिवाइडेड बाय 125। लेकिन यहाँ पर अलामतों को चेंज करने के लिए कहा गया है, ज़र्ब को तफरीक करने के लिए कहा गया है और तकसीम को जमा करने के लिए। तो देखिए कुछ इस तरह से हो जाएगा ये 55 ज़र्ब को क्या करने के लिए कहा है, ज़र्ब को तफरीक, ये हो जाएगा तफरीक 50, फिर ये ब्रैकेट कंप्लीट, तकसीम को क्या करने के लिए कहा है, तकसीम को जमा, यानी ये आ जाएगा जमा ट्वेंटी फाइव, फिर ये ब्रैकेट कंप्लीट, फिर तकसीम को हम करेंगे जमा, ये आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव इस तरह से। तब देखिए सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो फिफ्टी फाइव में से फाइव जाता है तो कितना बचेगा, फाइव बचेगा, यानी आ जाएगा फाइव जमा ट्वेंटी फाइव, ये बॉक्स ब्रैकेट के अंदर और बाहर है वन ट्वेंटी फाइव। अब फाइव और ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव और फाइव कितने होते हैं, थर्टी, यानी यहाँ पर आ जाएगा thirty plus one twenty five. अब इनका एडिशन करेंगे तो ये आ जाएगा फाइव, ओके, यहाँ पर ये आ जाएगा, इनका जब एडिशन करेंगे तो ये आएगा फाइव, टू और थ्री हो जाएगा सिक्स और ओके सॉरी टू और थ्री हो जाएगा फाइव और ये हो जाएगा वन, यानी वन फिफ्टी फाइव जो है यहाँ पर इसका आंसर आना चाहिए। अगर हम देखेंगे तो वन फिफ्टी फाइव कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर डी जो है वन फिफ्टी फाइव इसका सही जवाब होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, अगर ज़र्ब का मतलब तफरीक, जमा का मतलब तकसीम, तफरीक का मतलब जमा और तकसीम का मतलब ज़र्ब है तो दर्ज ज़ैल का हल मालूम कीजिए। अब देखिए ये जो आरआरबी रेलवे के जो एग्जाम होते हैं उसमें ग्रुप डी के एग्जाम में 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब देखिए इसमें किस तरह से आपको सॉल्व करना है इसको देखिए। अब यहाँ पर हमको अलामतों के हिसाब से हम इसमें चेंजेस करते जाएंगे, कौन सी अलामत के बदले कौन सी अलामत बोली है हम उसमें वो चेंज करेंगे। अब देखिए यहाँ पर है अठारह तकसीम छः है। अब तकसीम का मतलब क्या है, ज़र्ब है, तो यहाँ पे हम लेंगे ज़र्ब छः। तफरीक सत्ताईस है, तो तफरीक का मतलब क्या है, तफरीक का मतलब जमा, तो यहाँ आ जाएगा जमा सत्ताईस। अब यहाँ पे जमा है लेकिन जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब है तकसीम, यानी यहाँ आ जाएगा तकसीम तीन और यहाँ पे ज़र्ब बारह है, तो ज़र्ब का मतलब क्या है, देखिए ज़र्ब का मतलब है तफरीक, यानी यहाँ पर आ जाएगा तफरीक बारह। अब हमको क्या करना है, इसको बॉडमास के रूल से हमको इसको सॉल्व करना है। तो बॉडमास में सबसे पहले डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन होता है, तो हम यहाँ से अठारह और छः का मल्टीप्लाई कर देंगे और ट्वेंटी सेवन और थ्री का डिवीजन कर देंगे। तो देखिए आठ छक्के अड़तालीस के आठ हासिल क्या है चार, ओके छः का छः, छः और चार कितने होते हैं, दस होते हैं, ये आ गया दस। जमा कितना आएगा सत्ताईस को जब तीन से डिवाइड करेंगे तो नौ आता है, ओके तीन नाम सत्ताईस माइनस कितना आ जाएंगे ये बारह। अब पहले एडिशन फिर सब्सट्रैक्शन, तो देखिए आठ और आठ सोलह, ये सत्रह के साथ हासिल का आया एक, ये एक एक, ओके और इसमें से माइनस कितने करने हैं अपने को, बारह करने हैं, ओके। अब सत्रह में से बारह जाते तो कितने बचते, बारह के बाद तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, यानी वन हंड्रेड एंड फाइव जो है यहाँ पर इसका जवाब आना चाहिए। एक सौ सत्रह में से जब बारह जाएंगे तो एक सौ पाँच बचेगा, यानी वन हंड्रेड एंड फाइव जो है यहाँ पर इसका सही जवाब आना चाहिए। ओके तो देखिए वन हंड्रेड एंड फाइव कहाँ पे मौजूद है, वन हंड्रेड एंड फाइव मौजूद है ऑप्शन नंबर बी में। तो देखिए ये जो सवालात है हमने कौन से तरीके से किए, बॉडमास के रूल से किए।
बॉडमास का रूल क्या है, हम लोगों ने ऑलरेडी ये बेसिक वीडियो में देख चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि बॉडमास में क्या होता है। सबसे पहले अगर आपको सवाल में ब्रैकेट दिया जाता है, जैसे कि ऊपर वाले सवाल में हमने देखे, तो सबसे पहले आपको ब्रैकेट को सॉल्व करते जाना है। ब्रैकेट कंप्लीट होने के बाद जो नंबर बच जाएंगे उनमें सबसे पहले आपको डिवीजन करना है, यानी तकसीम सबसे पहले करनी है। उसके बाद आपको मल्टीप्लाई यानी ज़र्ब करना है। उसके बाद आपको बचे हुए नंबरों की जमा करनी है और अगर तफरीक भी है तो फिर आ, बाकी आपको आगे सबसे लास्ट में तफरीक करनी है और जवाब तक पहुंचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हम नंबर तीन और छः को और अलामत जमा और तकसीम को आपस में बदल लेते हैं लेकिन अलामत तफरीक और ज़र्ब को आपस में नहीं बदलते हैं, तो नीचे दिए गए मसावात का हल मालूम कीजिए। अब देखिए यहाँ पर ये यूपीएससी जो यूपी ट्रिपल एस सी के जो एग्जाम होते हैं उसमें ये 2016 में पूछा गया सवाल है। सवाल कुछ इस तरह से है, 93 plus forty eight divided by six into thirteen minus sixty three. अब यहाँ पे क्या कहा गया है, थ्री तीन और छः को हमको आपस में बदलना है, जमा और तफरीक को आपस में बदलना है। ओके, तो ये आ जाएगा 93 को हो जाएगा 96, क्योंकि तीन की जगह छः लेना है। ओके, जमा और तकसीम को आपस में बदलना है तो ये हो जाएगा तकसीम 48। ओके, तकसीम की जगह पर आ जाएगा जमा, छः की जगह पर आ जाएगा तीन। ओके, अब ज़र्ब और इसको आपस में नहीं बदलना है तो ज़र्ब एज it is रहेगा। ज़र्ब तेरह है तो तेरह का हो जाएगा सोलह। ओके, तफरीक की अलामत को बदलना है क्या? नहीं, तफरीक की अलामत भी आप एज it is रहेंगी, तो ये तफरीक हो जाएगा सिक्सटी थ्री का बन जाएगा सिक्सटी सिक्स, क्योंकि तीन की जगह उसको हटा देना है। अब ये हमारे सामने कुछ इस तरह से सवाल आ गया, अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। ओके, वेट, तो अब देखिए इसको हमको सॉल्व करना है, हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए सबसे पहले हमको डिवाइड करना है, तो 96 को जब हम 48 से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर आता है दो, बराबर। ये आ गया, इनका दोनों का सोल्यूशन हो गया दो। उसके बाद क्या है, जमा, इन दोनों का ज़र्ब करेंगे तो सोलह तिये कितना होता है, अड़तालीस होता है, बराबर। अब ये अड़तालीस हो गया हमारा। अब इसके बाद हमको क्या करना है, इनकी तफरीक करनी है। तफरीक कितनी है, सिक्सटी सिक्स है कुछ इस तरह से। ओके, अब देखिए यहाँ पर देखिए अब ये होता है, ये आ जाएगा fifty, forty eight plus two कितना होता है, फिफ्टी और माइनस सिक्सटी सिक्स। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इसका जवाब यहाँ पर माइनस सिक्सटीन आ रहा है, यानी यहाँ पर कुछ तो भी क्वेश्चन में मिस्टेक है, मैं एक बार चेक कर लेती हूँ। ओके, तो देखिए हमसे मिस्टेक कहाँ पर हुई, हमने यहाँ पर सिक्सटी सिक्स ले ली, यहाँ पे थर्टी सिक्स आएगा। तो देखिए कुछ इस, इसका हमारा आंसर यहाँ तक सही आया। ये हमने करे ninety six divided by forty eight. Okay, Ninety six divided by forty eight, यहाँ पर हमको क्या लेना था, जमा यहाँ पे तीन ज़रब ये सोलह आ जाएगा और तकसीम तफरीक अपनी जगह पे रहेगा। और छः की जगह पे तीन और तीन की जगह पे छः लेना है ना, तो एक्सट्रीमली सॉरी मैंने यहाँ पर सिक्सटी सिक्स ली, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स इस तरह से। तो अब देखिए यहाँ आता है दो जमा, अब इनको अगर हम करेंगे तो यहाँ आ जाता है अड़तालीस और ये हो जाता है थर्टी सिक्स। अब ये हो जाता है फिफ्टी माइनस थर्टी सिक्स, इनका अगर अपन तफरीक करते हैं यहाँ पर तो क्या जवाब आएगा इसका, चौदह जवाब आएगा। दस में से छः गए चार और चार में से तीन गए एक, तो इस तरह से चौदह जो है ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। इस तरह से आपको ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ओके, अब देखिए किसी खास इशाराती ज़बान में जमा ज़रब को ज़ाहिर करता है, तफरीक जमा को ज़ाहिर करता है, ज़रब तकसीम को ज़ाहिर करता है और तकसीम तफरीक को ज़ाहिर करता है। तो दर्ज ज़ैल सवाल का हल मालूम कीजिए। अब क्या सवाल है देखिए, सवाल देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से है, सोलह तकसीम आठ ज़रब चार तफरीक दो जमा एक। अब अपने को क्या करना है, यहाँ पर तकसीम की जगह पर क्या लेना है, देखिए तकसीम तफरीक को जाहिर करता है, यानी यहाँ पर आ जाएगा सोलह तफरीक आठ। ज़रब किसको जाहिर करता है, ज़रब तकसीम को जाहिर करता है, यानी यहाँ पे आ जाएगा तकसीम चार। तफरीक जमा को, यानी यहाँ पे आ जाएगा जमा, यहाँ पे दो, और जमा किसको जाहिर करता है, जमा ज़रब, जमा ज़रब को जाहिर करता है, यानी यहाँ पे आ जाएगा ज़रब एक। तो अब अगर यहाँ पर हम बॉडमास के रूल के हिसाब से अगर हम जाते हैं तो कैसा आएगा, देखिए सोलह तफरीक आठ को चार से तकसीम करेंगे तो यहाँ पर दो आ जाएगा, जमा ये दो ज़रब एक करेंगे तो दो आएगा। ओके, अब यहाँ पर हम लेते हैं सोलह माइनस कितना हो जाएगा चार, तो कितना जवाब आएगा इसका, सोलह माइनस चार होता है दस। इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इसका, एक मिनट फिर से देख लेती हूँ मैं क्या मिस्टेक हुई है। देखिए कुछ भी मिस्टेक नहीं हुई यहाँ पर, देखिए बिल्कुल करेक्ट है हमारा आंसर। यहाँ पे ये माइनस का टू प्लस का टू कैंसिल होता है, क्या बच गया यहाँ पर सिक्सटीन बच गया। तो यहाँ पर जो सही जवाब है इसका क्या होगा, सिक्सटीन होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। ओके, तो इस तरह से आपको ऐसे क्वेश्चंस को बॉडमास के रूल से ही आपको सॉल्व करना है, तभी आपका जवाब जो है सही आएगा। अलामतों को बिल्कुल ध्यान से अदल बदल कीजिए, नंबरों का अदल बदल भी ध्यान से कीजिए। ऊपर के क्वेश्चन में हमने सिक्सटी थ्री को थर्टी सिक्स लिखने की बजाय सिक्सटी सिक्स लिख दिए थे, तो हमारा आंसर नहीं आ पा रहा था। तो देखिए ऐसी छोटी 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 जो मिस्टेक्स हैं वो बिल्कुल मत करिए, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए ताकि आपको समझ में आए कि कहाँ पर चेंजेस करने हैं और कैसे चेंजेस करने हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। अगर ज़र्ब का मतलब जमा, तकसीम का मतलब तफरीक, जमा का मतलब ज़र्ब और तफरीक का मतलब तकसीम हो तो, अब ये भी U P triple U triple S C में दो हज़ार अठारह में पूछा गया सवाल है। तो देखिए कुछ सवाल इस तरह से हैं। तो अब हम यहाँ पे लेंगे बीस। अब ज़र्ब की जगह पर क्या लेना है, देखिए ज़र्ब का मतलब है तफरीक, तो यहाँ पर आ जाएगा तफरीक सोलह। उसके बाद तफरीक है, देखिए तफरीक का मतलब यहाँ पे जमा दिया गया, तो यहाँ पे आएगा जमा दो। जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब यहाँ पे हाँ वेट अ मिनट, एक मिनट, मिस्टेक हो गई कुछ तो। हम्म देखिए बीस, अब ज़र्ब का मतलब यहाँ पे तफरीक है, ये ठीक है, तफरीक सोलह, ओके। तफरीक का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे, तो देखिए एक बार फिर से देख लेते, देखिए ट्वेंटी, अब हमको देखना है ज़र्ब का मतलब क्या है। देखिए तो हमको ज़र्ब का मतलब, देखिए ये ज़र्ब का मतलब जमा है, यानी यहाँ पर आ जाएगा जमा सोलह, ओके। तफरीक है उसके बाद, तो तफरीक का मतलब कहाँ है, देखिए तफरीक का मतलब तकसीम है, तो यहाँ पर आ जाएगा तकसीम दो। अब जमा है तो देखिए जमा का मतलब देखना है हमको, तो जमा का मतलब ज़र्ब है, यानी यहाँ पे आ जाएगा ज़र्ब दो, ओके। अब वापस से यहाँ पर जमा ही दी गई है तो ज़र्ब यहाँ आ जाएगा आठ, कुछ इस तरह से। तो अब हम इनकी क्या करेंगे, इनको सॉल्व करेंगे। बीस, अब सोलह को आठ से जब तकसीम देते हैं तो यह आता है आठ आता है, ओके, दो आठ ही सोलह। फिर यहाँ पे आ जाएगा ज़र्ब, यहाँ पे इसका अगर हम ज़र्ब देते हैं तो ये आ जाएगा दो आठ ही सोलह, ओके। तो यहाँ पर ये आ जाएगा सोलह कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे हम देखेंगे बीस, सोलह को आठ से अगर देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। अगर ज़र्ब का मतलब जमा, तकसीम का मतलब तफरीक, जमा का मतलब ज़र्ब और तफरीक का मतलब तकसीम हो तो हमको क्या करना है, नीचे जो सवाल दिया गया है इस सवाल का सोल्यूशन हमको मालूम करना है। अब देखिए यहाँ पर ये जो दो यहाँ पे डिवाइडेड बाय आठ है, यहाँ पे तकसीम है, ओके। बीस ज़र्ब सोलह तफरीक दो जमा दो तकसीम आठ, कुछ इस तरह से है। अब अलामतों को हम क्या करेंगे, सवाल के हिसाब से अलामतें हम तब्दील कर लेंगे, जैसे हमको कहा गया है उस हिसाब से हम अलामतों को क्या करेंगे, यहाँ पर तब्दील करेंगे। अब देखिए सवाल फिर कुछ इस तरह से हो जाएगा बीस। अब देखिए ज़र्ब का मतलब क्या होना चाहिए, देखिए ज़र्ब का मतलब जमा है, यानी यहाँ पे आ जाएगा जमा, कितना आएगा जमा सोलह, ओके। तफरीक दो है तो तफरीक का मतलब क्या है, देखिए हम देखेंगे यहाँ पर तफरीक का मतलब है तकसीम, यानी यहाँ पे आ जाएगा तकसीम दो, ओके। अब जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब है ज़र्ब, यानी यहाँ पे आएगा ज़र्ब, कितना है दो। अब यहाँ पे मैं बताई थी यहाँ पे तकसीम है, एक्चुअली जमा नहीं है वो, तो यहाँ पे तकसीम बा तकसीम आठ है, तो तकसीम का मतलब क्या है, देखिए तकसीम का मतलब तफरीक है, यानी यहाँ पे तफरीक आठ आ जाएगा कुछ इस तरह से, ओके। अब इस जो इक्वेशन है इस इक्वेशन को हम क्या करेंगे, यहाँ पे सॉल्व करेंगे। अब देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, डिवीज़न करते हैं, फिर मल्टीप्लिकेशन करते हैं। तो यहाँ पे बीस एज इट इज़ रहेगा, यहाँ पे इनका डिवीज़न होगा तो ये हो जाएगा जमा सोलह को दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आठ, ओके, ज़र्ब दो माइनस आठ कुछ इस तरह से हो जाएगा ये। अब यहाँ पे ये आ जाएगा बीस जमा आठ दूनी सोलह माइनस आठ कुछ इस तरह से आएगा। फिर एडिशन है फिर सब्सट्रैक्शन है, तो इनका जब एडिशन करते हैं हम तो कितना आता है, इनका एडिशन आता है थर्टी सिक्स माइनस आठ।
तो देखिए क्या आया यहाँ पर हमारा आया छत्तीस माइनस आठ और छत्तीस माइनस आठ कितने होते हैं? अट्ठाईस होते हैं। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो अट्ठाईस यानी ऑप्शन नंबर ए जो है ये इसका यहाँ पे सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, अगर हम प्लस को माइनस के साथ और तकसीम और डिवीज़न को ज़रब मल्टीप्लाई के साथ आपस में बदल देते हैं तो दर्ज ज़ैल मसावत का हल मालूम कीजिए। यानी जमा को तफरीक के साथ और तकसीम को ज़रब के साथ आपस में बदल देते हैं। तो जो नीचे मसावत दी गई है उसका हल क्या होगा ये आपको बताना है। और ये जो सवाल है ये कोई ऐसे ही सवाल नहीं है, ये सवाल यूपी ट्रिपल एस सी के एग्ज़ाम में 2018 में पूछा गया सवाल है, यानी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का ही ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पे क्या करना है, देखिए अभी आपको जो जमा और तफरीक को आपस में बदलना है, ज़रब और तकसीम को आपस में बदलना है। ओके, तो यहाँ पर हम इक्वेशन देखेंगे, देखिए थर्टी नाइन ज़रब को तकसीम से बदलना है, तकसीम थ्री जमा को तफरीक से बदलना है तो ये आ जाएगा तफरीक दस, तफरीक को जमा से बदलना है तो ये आ जाएगा जमा तेरह और तकसीम को ज़रब से तो ये आ जाएगा ज़रब दो। अब इसका देखेंगे हम उनचालीस को जब हम तेरह तीन से डिवाइड करते हैं तो यह आता है तेरह, तो ये आ जाएगा तेरह। ओके, अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये माइनस दस एज it is रहेगा और तेरह दूनी कितनी होते हैं, यहाँ पर तेरह दूनी होते हैं छब्बीस। ओके, ये आ जाएगा जमा छब्बीस इस तरह से। और तेरह में से दस जाते हैं तो कितने बचते हैं, तेरह में से दस जाते हैं तो तीन बचते हैं। तीन जमा छब्बीस अगर हम करते हैं तो कितना आंसर आता है इसका, ट्वेंटी नाइन आंसर आता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमको ट्वेंटी नाइन नज़र आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ट्वेंटी नाइन इसका यहाँ पे सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है, अगर जमा का मतलब ज़रब है, ओके क्या है देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर जमा का मतलब ज़रब है, तफरीक का मतलब तकसीम है, ज़रब का मतलब तफरीक है और तकसीम का मतलब जमा है, तो हमको ये जो सवाल दिया गया है इसका हमें क्या करना है, जवाब मालूम करना है। ओके, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ चार आठ दो दो और ये है यहाँ पे चार इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे अभी, चार तकसीम, तकसीम का मतलब क्या है देखेंगे यहाँ पे, तकसीम का मतलब जमा है तो ये तकसीम का मतलब यहाँ पे हम ले लेंगे जमा। ओके, और तफरीक का मतलब क्या है, देखिए तफरीक का मतलब यहाँ पे तकसीम है तो यहाँ पे हम लेंगे तकसीम। अब यहाँ पे ज़रब दिया गया है तो देखिए ज़रब का मतलब यहाँ पे दिया गया है तफरीक, तो यहाँ पर आ जाएगा तफरीक। और जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब है यहाँ पे ज़रब, तो ये आ जाएगा यहाँ पर ज़रब इस तरह से। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, डिवीज़न करते हैं, तो यहाँ आ जाएगा चार। ओके, आठ को जब हम डिवाइड करेंगे दो से तो यहाँ आ जाएगा चार ही आएगा। ओके, तब ता माइनस ये हो जाएगा चार दूनी आठ। ओके, ये आ जाएगा आठ तफरीक आठ इस तरह से। तो जब आठ में से आठ निकलते हैं तो कितना आंसर आता है, ज़ीरो आंसर आता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर ज़ीरो इसका सही जवाब होगा। ओके,
नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, देखिए, एक ख़ास इशाराती ज़बान में जमा का मतलब है ज़र्ब, ज़र्ब का मतलब है तकसीम, तफरीक का मतलब है जमा और तकसीम का मतलब है तफरीक। तब दर्ज ज़ैल मसावात का हल मालूम कीजिए। तो इस तरह से ये सवाल है। अब इसका हल हमको क्या करना है, मालूम करना है। और ये जो सवाल है ये कहाँ पूछा गया था, आरआरबी में 2018 में ये जो सवाल है पूछा गया था। यानी ये भी सवाल कॉम्पिटिटिव एग्जाम से ही रिलेटेड है, जो कि आरआरबी रेलवे के एग्ज़ाम जो होते हैं जॉब के लिए, आ, उसमें ये सवाल पूछा गया था। तो अभी देखिए यहाँ पे जो अलामतें दी गई उसके हिसाब से हम इसमें रद्दोबदल करेंगे और जो इसका जवाब है क्या आता है वो हम लोग चेक करेंगे। ओके, अब देखिए यहाँ पर ये है आठ, यहाँ पर है तीन, यहाँ पर है चार और यहाँ पर है दो। अब हम अलामतें चेंज करेंगे। जमा का मतलब ज़र्ब है, यानी यहाँ पर आ जाएगा ज़र्ब। ज़र्ब का मतलब तकसीम है, यानी यहाँ पर आ जाएगा तकसीम। ओके, और तफरीक का मतलब क्या है, तफरीक का मतलब देखिए यहाँ पर तफरीक का मतलब जमा है, यानी यहाँ पर आ जाएगा जमा इस तरह से। तो देखिए अब तीन और चार का डिवीज़न तो नहीं हो सकता, तो हम इस इक्वेशन को कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं। देखिए आठ ज़र्ब तीन डिवाइडेड बाय चार जमा दो, कुछ इस तरह से भी हम लिख सकते हैं। एक मिनट में ये रब कर देती हूँ। हम्म, तो देखिए हम इस मसावात को कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं, आठ ज़र्ब तीन, ओके, आठ ज़र्ब तीन, हम्म, तो आठ, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो बटे में है इसको यहाँ पे नीचे बटे में ले लेंगे, चार तकसीम जो है इसको बटे में ले लेंगे, माइनस दो इस तरह से लिखेंगे। अब ये कैंसिल हो सकता है, चार एक चार, चार दूनी आठ। अब देखिए यहाँ आ जाएगा दो तिया कितना हो गया छः, छः जमा आ जाएगा यहाँ पे, छः जमा दो, छः जमा दो कितना हो जाएगा, क्योंकि तफरीक का मतलब जमा है ना यहाँ पे, तो छः जमा दो हम लेंगे, तो छः जमा दो कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो आठ कहाँ पर है, देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है आठ यहाँ पर इसका ये सही जवाब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, अगर तकसीम का मतलब जमा, तफरीक का मतलब तकसीम, ज़र्ब का मतलब तफरीक और जमा का मतलब ज़र्ब है, तो ये जो इक्वेशन दिया गया है इसका सोल्यूशन हमको क्या करना है यहाँ पे मालूम करना है। ओके, तो चलिए हम अलामतों को क्या कर लेते हैं, इंटरचेंज कर लेते हैं आपस में और फिर हम देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या आता है। तो अलामतें कुछ इस तरह से दी गई हैं, जमा तकसीम की जगह पर हमको जमा लेना है, तफरीक की जगह पर हमको तकसीम लेना है और ज़र्ब की जगह पर हमको तफरीक लेना है और जमा की जगह पर हमको ज़र्ब लेना है। ओके, तो अलामतें देख लेते हैं हम लोग किस तरह से चेंज करेंगे हम अलामतें। देखिए यहाँ पर ये है चौबीस, ओके, आठ, फिर छः, फिर चार, सात और बटे में कुछ इस तरह से है आठ, तीन और ये है उन्नीस, इस तरह से यहाँ पर दिया गया है। अब हम क्या करेंगे, तफरीक है तो तफरीक का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे तफरीक का मतलब तकसीम है, यानी यहाँ पर आ जाएगा तकसीम। तकसीम का मतलब क्या है, देखिए तकसीम का मतलब यहाँ पर दिया गया है जमा, यानी यहाँ पर आ जाएगा जमा। ओके, और जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब यहाँ पर दिया गया है ज़र्ब, तो ये आ जाएगा यहाँ पे ज़र्ब। और ज़र्ब का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे दिया गया है तफरीक ज़र्ब का मतलब। ओके, अब जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब यहाँ पे है ज़र्ब। ओके, और ज़र्ब का मतलब क्या है, देखिए ज़र्ब का मतलब यहाँ पर है तफरीक। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, देखिए चौबीस को जब आठ से सॉल्व करते हैं तो आठ एक आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, यानी यहाँ पर ये आ जाएगा तीन, इधर आ जाएगा। ओके, तीन जमा यहाँ पे हम इनका करेंगे छः चौक ये हो जाता है चौबीस माइनस सात कुछ इस तरह से। ओके, अब यहाँ पे हम इसको लेते हैं नीचे तो आठ तिया ये भी हो जाएगा चौबीस माइनस कितना होता है ये उन्नीस होता है। ओके, अब यहाँ पे देखिए चौबीस में से जब सात जाते हैं तो कितना बचता है, अब देखिए चौबीस और तीन होता है सत्ताईस। ओके, तो यहाँ पर ये आ जाएगा सत्ताईस माइनस सात बटे, अब यहाँ पे देखेंगे उन्नीस में से जब चौबीस जाते हैं तो कितने बचते हैं, देखिए बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और चौबीस, यानी यहाँ पर रिमेनिंग होंगे पाँच। अब यहाँ पे देखिए सत्ताईस में से सात गए तो कितने बच गए, बीस बच गए, बीस बटे पाँच यानी ट्वेंटी अपॉन फाइव, तो ये आ जाएगा बीस, पाँच एक पाँच, पाँच चौक बीस, यानी यहाँ पर जो इसका जवाब है ये क्या होगा, चार जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो कहाँ पर नजर आ रहा है, देखिए हमको चार, ऑप्शन नंबर बी जो है चार इसका यहाँ पे सही जवाब दिया गया है इस तरह से। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अगला सवाल देखिए कुछ इस तरह से है, अगर जमा का मतलब ज़र्ब है, तफरीक का मतलब जमा है, ज़र्ब का मतलब तकसीम है और तकसीम का मतलब तफरीक है, तो इस नीचे दिए गए मसावात का हल मालूम कीजिए। अब ये देखिए एसएससी इस ट्रेनिंग के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें 2019 में ये सवाल पूछा गया है। ओके, तो अब यहाँ पे देखिए हम इस तरह से इसको सॉल्व करेंगे। अब देखिए यहाँ पे जमा का मतलब देखिए अब यहाँ पे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे क्या दिया गया है, जमा का मतलब ज़र्ब है, तफरीक का मतलब जमा है, ज़र्ब का मतलब तकसीम है और तकसीम का मतलब तफरीक है। तो हम नीचे दिए गए मसावात का हल किस तरह से करेंगे, तो अब देखिए इस क्वेश्चन को हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम इस तरह से करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आ जाएगा सिक्स, ये आएगा टू अपॉन थ्री, यहाँ पर आएगा वन अपॉन टू, यहाँ पर आएगा थ्री अपॉन फोर और यहाँ पर आ जाएगा इसका नाइन। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब ज़र्ब दिया गया है तो यहाँ पर आना चाहिए ज़र्ब। ओके,
तफरीक का मतलब क्या दिया गया है? देखिए तफरीक का मतलब यहाँ पर दिया गया है जमा, तो यहाँ आ जाएगा जमा। ओके, यहाँ पे तकसीम है, तकसीम का मतलब क्या दिया गया है? देखिए तकसीम का मतलब यहाँ पे दिया गया है तफरीक, यहाँ आ जाएगा तफरीक। ओके, उसके बाद क्या है? ज़र्ब, तो ज़र्ब का मतलब क्या दिया गया है? देखिए तकसीम दिया गया है, तो यहाँ पर आ जाएगा ये तकसीम कुछ इस तरह से। अब देखिए तीन एक तीन, तीन दूनी छः होता है ये, ये आ जाएगा दो दूनी चार, यानी यहाँ पर आ जाएगा ये चार। ओके, जमा, उसके बाद कितना आएगा? देखिए ये एक बटे दो, ओके माइनस, अब ये तीन बटे चार तो एज इट इज़ रहेगा। ये तकसीम को अगर हम ज़र्ब कर देते हैं तो यहाँ पर नौ का हो जाता है एक बटे नौ। क्यों? क्योंकि तकसीम का जो उल्टी अलामत होती है वो ज़र्ब होती है, और अगर नौ का उल्टा यानी उसका माकूस अगर हम देखते हैं तो एक बटे नौ होता है। अब यहाँ पे हम इसको कैंसिल कर सकते हैं कुछ इस तरह से। देखिए तीन एक तीन, तीन तिया नौ। ओके, तो यहाँ पर देखिए कैसे इक्वेशन बचेगा, थोड़ा सा लेंथी सॉल्यूशन है तो इसको अच्छे से समझिए आप। यहाँ पर कैसे इक्वेशन बचेगा, देखिए ये चार बच गया, यहाँ पर हमने चार ले लिए, जमा ये एक बटे दो बचा, ये एक बटे दो हमने यहाँ पर ले लिया। ओके, अब यहाँ पे देखिए क्या बचा, ये एक एक बच गए यहाँ पे, तो ये आ जाएगा यहाँ पे माइनस वन अपॉन ये नीचे चार और तीन बचा तो तीन चौक हो जाएगा बारह। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो इसके नीचे हम समझेंगे अपॉन में वन है, तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए अब इसके अपॉन में हम वन अगर कंसीडर करें तो यहाँ आ जाएगा, इनका तिरछा ज़रब करेंगे तो यहाँ आएगा चार दूनी आठ जमा एक बटे दो बराबर यहाँ पे माइनस एक बटे बारह इस तरह से आएगा, यानी ये कुछ इस तरह से होगा। इधर साइड का मैं रब कर देती हूँ, आप चाहे तो इसको राइट डाउन कर लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, क्योंकि इस साइड का जो है वो मैं अभी रब करने वाली हूँ ताकि सोल्यूशन में या इसका जो इक्वेशन का जो सोल्यूशन है मैं पूरा कर सकूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या बचा हमारा, नौ बटे दो माइनस एक बटे बारह, कुछ इस तरह से यहाँ पे हमारा सोल्यूशन बच गया। तो अब अगर हम देखेंगे तो ये होता है, इसका तिरछा ज़रब करेंगे तो बारह नाम ये होता है एक सौ आठ। ओके, यहाँ पे इसका तिरछा ज़रब करेंगे तो ये होता है माइनस दो बटे ये आ जाएगा बारह दूनी चौबीस। ओके, इसके लिए आपको जो फ्रैक्शन है उसको कैसे सॉल्व करते हैं ये चीज़ आना चाहिए। अब यहाँ पर हम देखेंगे तो ये होता है एक सौ छः बटे चौबीस, और जब एक सौ छः बटे चौबीस को हम दो से तकसीम देते हैं तो यहाँ आता है दो पंचे दस, दो तिया छः, दो एक दो, दो दूनी चार, यानी इसका जो जवाब है वो कितना आ रहा है फिफ्टी थ्री अपॉन ट्वेल्व जो है यहाँ पर इसका सही जवाब आ रहा है। तो यहाँ पर फिफ्टी थ्री अपॉन ट्वेल्व यानी तिरपन बटे बारह जो है इसका सही जवाब होगा। ओके, तो देखिए यहाँ पर फिफ्टी थ्री अपॉन ट्वेल्व कहाँ पर दिया गया है, देखिए नॉर्मल सा जो है ऑप्शन में आपको डिफरेंस नज़र आएगा, तो आपको वो डिफरेंस को पहचाना है, वरना गलती से ऐसा ना हो कि मिस्टेक हो जाए। देखिए यहाँ पर fifty three upon twenty one और फिफ्टी थ्री अपॉन ट्वेल्व में कभी-कभी धोखा हो सकता है, तो इसके लिए आपको अच्छे से देखना है, चैन से देखना है और सही आंसर को ही आपको जो है टिक मार्क करना है। ओके, तो फिफ्टी थ्री अपॉन ट्वेल्व जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर जमा और तकसीम, ज़र्ब और तफरीक को आपस में बदल ले तो दर्ज ज़ैल मसावात का हल क्या होगा? यानी हमको यहाँ पर ये जो मसावात दी गई है, अब इसका हल हमको क्या करना है, मालूम करना है। तो अब क्या हल होगा देखते हैं हम इसका। देखिए क्या है मसावात, सत्रह तकसीम सात माइनस सत्तावीस जमा नौ ज़र्ब तीन, यानी seventeen divided by seven minus twenty seven plus nine into three, कुछ इस तरह से ये दिया गया है। अब इसको हमको क्या करना है, देखिए अलामतों को आपस में इंटरचेंज करना है। तो यहाँ पे हमको लेना है जमा और तकसीम को आपस में बदलना है, ज़र्ब और तफरीक को आपस में बदलना है। ओके, तो पहले तो मैं इक्वेशन लिख लेती हूँ, कुछ इस तरह से इक्वेशन बनेगा। देखिए इसका, देखिए इक्वेशन कुछ इस तरह से होगा, सेवनटीन, फिर ये सेवन, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे नाइन और यहाँ पे है थ्री। ओके, तो अब देखिए डिवा-, डिवाई, डिवीजन और मल्-, अ, जो प्लस है उसको हमको आपस में चेंज करना है, तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा। तफरीक और ज़र्ब को चेंज करना है तो यहाँ पर ज़र्ब आएगा, जमा के साथ हमको तकसीम को चेंज करना है तो जमा की जगह पे तकसीम आएगा, ज़र्ब की जगह पे तफरीक आ जाएगा। तो देखिए अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम डिवीज़न करते हैं, यानी ट्वेंटी सेवन और नाइन का डिवीज़न सबसे पहले होगा। तो यहाँ आ जाएगा सत्रह जमा सात ज़र्ब कितना आ जाएगा, ये तीन आएगा, क्योंकि सत्ताईस जो है नौ के पहाड़े में तीन नंबर पर आता है। तो यहाँ पर सत्ताईस को जब हम नौ से तकसीम करेंगे तो तीन आएगा, ये आ जाएगा माइनस तीन कुछ इस तरह से। ओके, अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये आ जाएगा सत्रह जमा सात या इक्कीस माइनस तीन होता है। अब इनकी जमा करते हैं अगर हम तो ये कितना होता है, सात और एक कितना हो गया, ये आठ हो गया, दो और एक कितना हो गया तीन, यानी थर्टी एट माइनस थ्री। तो थर्टी एट में से जब थ्री निकालते हैं तो कितना बचता है, थर्टी एट में से थ्री निकालने के बाद बचता है थर्टी फाइव। यानी इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो थर्टी फाइव देखिए यहाँ पर इस जो इक्वेशन है उसका सोल्यूशन आ रहा है। थर्टी फाइव कहाँ पर दिया गया है, देखिए थर्टी फाइव यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में मौजूद है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, अगर जमा का मतलब तकसीम, तफरीक का मतलब ज़र्ब, ज़र्ब का मतलब तफरीक और तकसीम का मतलब जमा है, तब ये जो नीचे इक्वेशन दिया गया है इसका सॉल्यूशन हमें मालूम करना है। सवाल क्या है देखिए, ग्यारह ज़र्ब सात जमा इक्कीस ज़र्ब दो तकसीम दो तकसीम तीन माइनस चार, इस तरह से सवाल दिया गया है। और ये जो सवाल है ये भी कहाँ पूछा गया था, आरआरबी 2016 में ये सवाल पूछा गया है। ओके, देखिए जितने भी सवालात हैं वो किसी ना किसी एग्ज़ाम में पूछे गए ही सवालात ला-, लाई हूँ मैं, ताकि जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं उसका जो लेवल है आपको समझ में आ जाए, या किस तरह के सवालात पूछे जाते हैं ज़्यादातर एग्ज़ाम्स में वो हमें समझ में आता है। इसके लिए अगर प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को ही हम फॉलो करते हैं तो बहुत ही बेहतर होगा। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या है, फिर इस तरह से देखेंगे हम तो अब हमको अलामतें क्या करनी है, आपस में इंटरचेंज करनी है। ओके।
तो चलिए हम अलामतों को आपस में इंटरचेंज करते हैं। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ ग्यारह, यहाँ पर आएगा सात, यहाँ पर आएगा ट्वेंटी वन, यहाँ पर आएगा टू, यहाँ पर भी आएगा टू, यहाँ पर आएगा थ्री और यहाँ पर आएगा फोर, कुछ इस तरह से। तो देखिए अब क्या करना है हमको, ज़र्ब को किसके साथ चेंज करना है। देखिए ज़र्ब का मतलब यहाँ पर दिया गया है तफरीक, तो यहाँ पर आ जाएगा तफरीक, ओके। उसके बाद क्या है जमा इक्कीस, तो जमा का मतलब क्या है यहाँ पे देखिए तकसीम है, तो यहाँ आ जाएगा तकसीम, ओके। और जमा यहाँ पे ज़र्ब, ज़र्ब का मतलब क्या आएगा, देखिए यहाँ पे ज़र्ब का मतलब यहाँ पर ज़र्ब का मतलब आ जाएगा वापस से माइनस, कुछ इस तरह से, ओके। और तकसीम का मतलब क्या है, देखिए तकसीम का मतलब है यहाँ पर जमा, वापस से यहाँ पर जमा। और तफरीक का मतलब क्या है, देखिए तफरीक का मतलब है यहाँ पर ज़र्ब, कुछ इस तरह से। तो देखिए अब इस इक्वेशन को हम कैसे लिख सकते हैं, ग्यारह माइनस सात बटे हम इसको इक्कीस लिख सकते हैं, माइनस, ओके, ये प्लस का दो माइनस का दो क्या हो गया, यहाँ से कैंसिल हो गया। तो यहाँ पर क्या बचा, देखिए तीन चौक बारह, यानी यहाँ पर ये बचा इक्कीस हमने नीचे ले ली, यहाँ पर ये बचा इस तरह से बारह, ये तीन और चार का ज़र्ब देंगे, ये प्लस माइनस का टू आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो देखिए सात एक सात, सात या इक्कीस कुछ इस तरह से आया, नीचे हम यहाँ पर वन समझेंगे। तो ये कैसे आ रहा है, देखिए ये आ रहा है ग्यारह बटे सॉरी ग्यारह माइनस ग्यारह माइनस एक बटे तीन जमा बारह, कुछ इस तरह से आ रहा है ये। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसको सॉल्व करेंगे, ओके। तो यहाँ पर देखिए ये नीचे आ, हम क्या करते हैं, नीचे वन कंसिडर करते हैं, तो ये कुछ इस तरह से हो जाता है। अगर इसको नीचे वन कंसिडर करें तो ये हो जाता है ग्यारह तिया, ये होता है तैंतीस माइनस ओके वन अपॉन ये हो गया थ्री, ओके। उसके बाद यहाँ पर जमा बारह भी मौजूद है। इसके बाद अगर हम देखते हैं इसको तैंतीस में से वन गए कितना बचता है, बत्तीस बचता है। या देखिए हम इसको एक इस तरह से भी कर सकते हैं, अगर हम इसका दूसरा सोल्यूशन देखें तो कुछ इस तरह से भी होगा ये। देखिए यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इसको ये ग्यारह और ये जो बारह है आपस में हम इनको क्या कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं। तो कितने हो जाएंगे ये देखिए ग्यारह और बारह आपस में जमा करेंगे तो ये कुछ होते हैं तेईस, तेईस माइनस यहाँ पर ये एक बटे तीन एज it is. अब इसको अगर हम करते हैं तो ये तेईस को तीन से करेंगे तो तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, ओके। माइनस यहाँ पे हम कंसिडर करेंगे वन है तो वन का क्रॉस मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो वन आ जाएगा और ये आ जाएगा थ्री वन सा थ्री, नीचे का नीचे से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाता है सिक्सटी एट अपॉन थ्री जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। और इस हिसाब से अगर देखें तो ये इसका सही जवाब होगा सिक्सटी एट अपॉन थ्री जो है सही जवाब इसका होना चाहिए, ओके।
तो देखिए सिक्सटी एट अपॉन थ्री जो है यहाँ पर दिया गया है, ये इसका यहाँ पे सही जवाब है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कुछ इस तरह से है। अगर जमा का मतलब ज़रब, तफरीक का मतलब तकसीम, ज़रब का मतलब तफरीक और तकसीम का मतलब जमा है तो दर्ज ज़ैल मसावात का हल मालूम कीजिए। तो देखिए यहाँ पर ये जो मसावात दी गई है ये कहाँ पूछी गई, एसएससी स्टेनो के जो एग्ज़ाम हुए थे उसमें 2016 में पूछी गई थी। अब देखिए यहाँ पे भी हमको क्या करनी है, अलामतों को आपस में इंटरचेंज करना है। तो हम लोग पहले अलामतों को इंटरचेंज करते हैं, उसके बाद हम लोग जो है इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे अलामतें हम लोग इंटरचेंज कर देंगे। अब देखिए क्या है, यहाँ पर सिक्स, यहाँ पे है सिक्सटी फोर, यहाँ पर है एट, यहाँ पर है फोर्टी फाइव और यहाँ पर है अगेन एट। अब अलामतें हम आपस में बदल देते हैं। देखिए जमा का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे ज़रब दिया गया है, ये ज़रब आ जाएगा। ओके, तफरीक है, देखिए तफरीक का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे तफरीक का मतलब यहाँ पे तकसीम है। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा तफरीक तकसीम। जमा का मतलब ज़रब हो गया, तफरीक का मतलब हमने ले ली तकसीम। तकसीम का मतलब क्या है, देखिए तकसीम का मतलब यहाँ पे जमा है, तो ये आ जाएगा जमा। और ज़रब का मतलब क्या है, देखिए तो ज़रब का मतलब यहाँ पे है तफरीक, तो ये आ जाएगा तफरीक। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम डिवीज़न करते हैं। तो ये आ जाएगा सिक्स चौंसठ को जब हम डिवाइड करेंगे तो आठ आता है, आठ से डिवाइड करें तो आठ आता है। जमा यहाँ पे कितना है, जमा फोर्टी फाइव माइनस एट कुछ इस तरह से। अब ये आ जाएगा छः आटे कितना आता है, अड़तालीस जमा फोर्टी फाइव माइनस एट, यानी forty eight plus forty five minus eight आ गया ये। अब यहाँ पे हम इनका एडिशन करते हैं फोर्टी फाइव और फोर्टी एट का, तो कितने होते हैं फोर्टी फाइव और फोर्टी एट होते हैं नाइन्टी थ्री। ओके, नाइन्टी थ्री में से एट हमको माइनस करना है, तो जब एट निकालते हैं नाइन्टी थ्री में से तो बचता है एटी फाइव। तो इस हिसाब से अगर देखेंगे तो एटी फाइव जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होना चाहिए। तो देखिए एटी फाइव कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए जो है ये इसका सही जवाब है एटी फाइव इस तरह से। ओके, तो एटी फाइव यहाँ पर सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है यहाँ पे। अगर किसी इशाराती ज़बान में जमा का मतलब ज़रब है, तफरीक का मतलब जमा है, ज़रब का मतलब तकसीम है और तकसीम का मतलब तफरीक है, तो दर्ज ज़ैल सवाल का जवाब जो है हमें क्या करना है यहाँ पर मालूम करना है। तो देखिए अब कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले तो हम अलामतों को चेंज करेंगे आपस में, उसके बाद जो है हम बॉडमास का रूल यहाँ पर लगाएंगे, क्योंकि बॉडमास के रूल के हिसाब से हमको जाना है। मैं एक बार फिर से रिवाइज करवा देती हूँ बॉडमास का रूल क्या होता है। देखिए बॉडमास का rule B O D M A S इस तरह से। तो बी ओ का मतलब होता है ब्रैकेट ऑफ, यानी सबसे पहले अगर सवाल के अंदर कोई ब्रैकेट है, ब्रैकेट के अंदर कुछ नंबर्स और उनका कुछ साइन सिंबल वगैरह है, तो उस नंबर उनको पहले आपको सॉल्व करना है। उसके बाद सबसे पहले आपको लेना है डिवीज़न, यानी आपको तकसीम करना है। उसके बाद आपको करना है मल्टीप्लाई, यानी ज़रब करना है। फिर आपको एडिशन करना है। फिर जो बच गए नंबर अगर उनमें माइनस है तो फिर आपको लास्ट में जो है यहाँ पर माइनस करनी है। ओके, इस तरह से बॉडमास के रूल के हिसाब से ही आपको जो है ऐसे जो मल्टीपल इक्वेशन होते हैं उनको आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। ओके, तो चलिए देखते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसको, यानी ये जो ये वाला जो क्वेश्चन है इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए अब यहाँ पे मैं सवाल लिख देती हूँ कुछ इस तरह से, चौबीस, यहाँ पे छः, यहाँ पे आठ और यहाँ पर है दो। अब चौबीस ज़रब छः, तो अब देखिए ज़रब क्या है, ज़रब का मतलब है तकसीम, तो यहाँ पर आ जाएगा ये तकसीम, चौबीस तकसीम छः। तफरीक आठ है तो तफरीक का मतलब क्या है, देखिए तफरीक का मतलब है जमा, तो ये आ जाएगा जमा आठ। ओके, और जमा का मतलब क्या है, देखिए जमा का मतलब दो है, तो ये जमा का मतलब सॉरी जमा का मतलब ज़रब है, तो ये आ जाएगा ज़रब दो इस तरह से। अब देखिए चौबीस को जब छः से तकसीम करते हैं तो यहाँ आता है छः चौक चौबीस, यानी यहाँ पर आता है चार जमा आठ दूनी कितना होता है, ये आठ दूनी होता है सोलह। तो देखिए चार और सोलह की जब जमा करते हैं तो कितना आता है, बीस आता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बीस कहाँ पर है हमको वो देखना है। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी जो है बीस यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है बीस, तो ये बीस जो है इसका यहाँ पे सही जवाब है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, अगर एफ का मतलब जमा, पी का मतलब ज़रब, टी का मतलब तकसीम और के का मतलब तफरीक है, तो जो नीचे इक्वेशन दिया गया है इसका सोल्यूशन क्या होगा हमको ये देखना है। अब यहाँ पे देखिए अल्फ़ाबेट को जो है मैथमेटिकल सिंबल से इंडिकेट किया गया है, यानी जो जो हिसाबी जो अलामात है, जो रियाजी की अलामात है, उनको जो है अल्फ़ाबेट से इंडिकेट किया गया है। तो सही अल्फ़ाबेट की जगह पर सही अलामत हमको लगानी है और इसका सही सोल्यूशन हमें करना है। तो चलिए सबसे पहले तो हम अलामतों को ही लगा देते हैं, क्या आएगा अलामत इसकी। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से है, फोर्टी है। ओके, फोर्टी के बाद यहाँ पर एट है, मैं नंबर लिख लेती हूँ, बाद में हम अलामतें ऐड कर देंगे। ये सिक्सटीन है। ओके, उसके बाद यहाँ पर फोर है और यहाँ पर है कुछ इस तरह से थर्टीन। अब हम क्या करते हैं, इनकी आपस में अलामतें क्या है वो लगाएंगे। देखिए यहाँ पर टी दिया गया, तो टी का मतलब क्या होता है, देखिए टी का मतलब यहाँ पे है तकसीम दिया गया, तो यहाँ पर आ जाएगा तकसीम इस तरह से। ओके, उसके बाद आठ और सोलह के बीच में एफ है, तो एफ का मतलब क्या है, देखिए एफ का मतलब यहाँ पर दिया गया है जमा, तो यह आ जाएगा जमा। ओके, उसके बाद क्या दिया गया, देखिए पी दिया गया, तो पी का मतलब क्या होता है, पी का मतलब होता है देखिए ज़रब, तो यहाँ पर आ जाएगा ज़रब। ओके, यहाँ पर के है, अब के का मतलब क्या है, देखिए के का मतलब है तफरीक, तो देखिए यहाँ पर आ जाएगा कुछ इस तरह से तफरीक। अब देखिए जब चालीस को आठ से तकसीम करते तो कितना आता है, आटा पंचे चालीस, यानी यहाँ पर आ जाएगा ये पाँच। जमा देखिए सोलह चौक कितने होते हैं, चौंसठ होते हैं, चौंसठ माइनस ये कितने हो जाएंगे, तेरह हो जाएंगे कुछ इस तरह से। अब इनकी हम जमा करते तो ये आता है सिक्सटी नाइन माइनस थर्टीन कुछ इस तरह से। अब नौ में से तीन जाते कितने बचते हैं, छः, और छः में से एक गया यहाँ पर बचे पाँच, यानी फिफ्टी सिक्स जो है इसका जवाब आना चाहिए। ओके, तो फिफ्टी सिक्स इसका सही जवाब है। अब कहाँ पर है ऑप्शन में हम देखते हैं तो देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है फिफ्टी सिक्स यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन नंबर बी में, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन कुछ इस तरह से है। अगर ए का मतलब जमा, डी का मतलब तकसीम, पी का मतलब ज़र्ब और एस का मतलब तफरीक हो तो जो नीचे इक्वेशन दिया गया है हमें इसको सॉल्व करना है। और ये जो क्वेश्चन है ये कहाँ पूछा गया था? सी जी पी एस सी जो 2019 में हुआ था उस एग्ज़ाम में इस सवाल को पूछा गया है। तो ऐसे सवाल भी आ सकते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन से या मैथमेटिकल रीजनिंग से रिलेटेड। ये जो टॉपिक है हमारा हिसाबी अमल यानी मैथमेटिकल ऑपरेशन, तो इसमें ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे जा सकते हैं। तो इसके लिए भी आपको प्रिपेयर रहना है। ओके, तो चलिए इसके लिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं, इसको इक्वेशन को हम कैसे करना है हम देख लेते हैं। ओके, तो चलिए अब यहाँ पे कितना क्या है देखिए, यहाँ पर है सिक्सटी एट, सिक्सटी एट के बाद है फोर्टी एट, फोर्टी एट के बाद है यहाँ पर टू, उसके बाद यहाँ पर है एट और यहाँ पर है टेन, इस तरह से। अब इसको हम क्या करेंगे, अनामत लगाएंगे। अब देखिए ए है तो सिक्सटी एट और फोर्टी एट के बीच में क्या है, ए है। तो ए का मतलब क्या है, देखिए ए का मतलब यहाँ पर जमा है, तो ये ए का मतलब यहाँ पर जमा आ जाएगा। उसके बाद डी है, देखिए तो डी का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे तकसीम है, तो ये डी का मतलब यहाँ पे तकसीम आ जाएगा। ओके, उसके बाद क्या है, देखिए टू और एट के बीच में जो है एस है, तो एस का मतलब क्या है, देखिए तफरीक है, तो यहाँ पर तफरीक आ जाएगा। ओके, अब यहाँ पर देखिए आठ और दस के बीच में क्या है, पी है, तो पी का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे ज़र्ब है कुछ इस तरह से, तो ये इसका यहाँ पे सही जब, जो है सही जो साइन है हमने यहाँ पर लगा दिए। अब इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए ये sixty eight as it is रहेगा, फोर्टी एट को जब डिवाइड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, जमा दो और ये चौबीस आ जाएगा, मतलब फोर्टी एट को दो से डिवाइड करेंगे तो चौबीस आता है, माइनस आठ दहाई ये होता है अस्सी, इस तरह से। ओके, अब हम क्या करेंगे देखिए, तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से है। अब सिक्सटी एट और चौबीस का जब हम एडिशन करते हैं तो आठ और चार होते हैं बारह, उसके दो कैरी वन करते हैं, छः और दो होते हैं आठ, आठ में वन मिलाए तो nine, ninety two minus eighty, इनका जब माइनस करते हैं तो कितना आता है, बारह आता है। तो बारह जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा। ओके, तो देखते चलिए बारह कहाँ पर दिया गया है। देखिए बारह ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी जो है बारह इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस तरह से है। अगर P का मतलब तकसीम है, Q का मतलब ज़र्ब है, R का मतलब जमा है और S का मतलब माइनस है, तो ये जो नीचे इक्वेशन दिया गया है इसका जो जवाब है ये मालूम करना है। तो इस क्वेश्चन को आप होमवर्क में करिए, इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए और इसको आप होमवर्क में करने की कोशिश कीजिए। एक और सवाल और दो सवाल ले लीजिए, तीन सवाल तो आपको होमवर्क में करने हैं। नेक्स्ट है, अगर M का मतलब जमा है, N का मतलब तफरीक है और P का मतलब ज़र्ब है, तो ये जो इक्वेशन दिया गया है fifteen N ten P three M five P four, इसका जो सही जवाब क्या है ये भी आपको मुझे कमेंट करके बताना है। ओके, और नेक्स्ट एक और क्वेश्चन ले लीजिए। अगर स्मॉल ए तकसीम को बताता है, बी जमा को बताता है, सी तफरीक को बताता है और डी ज़र्ब को बताता है। तो twenty four A six D four B nine C eight इसका आंसर आपको क्या करना है, मालूम करना है। ओके, तो ये तीन क्वेश्चन जो है आपको होमवर्क में दिए जाते हैं, आप इन्हें सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। ओके, तो आज के लिए इतना ही। इन तीन क्वेश्चन के सॉल्यूशन भी मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे दूसरों तक भी शेयर कीजिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नेक्स्ट वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।